हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करती हूँ total tips By Vanshika में। फ्रेंड्स, आजकल लोग बहुत ज़्यादा बिज़ी होने के कारण कोई ऑफिस वर्क में, घर के काम में, स्कूल में, पढ़ाई लिखाई में तो अपनी केयर नहीं कर पाता है, यानी कि अपने बालों की केयर नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ना ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा और ज़्यादा खर्चा भी नहीं होगा, क्योंकि मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया hair रेमेडी यानी कि घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ। इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ coconut oil लेना है। coconut oil जो होता है फ्रेंड्स, ये हमारे बालों के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग hair ऑयल होता है। वैसे तो मार्केट में बहुत सारे hairfallcontrol करने के लिए बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, पर उनमें केमिकल होने के कारण ये ना हमारे बालों पर अच्छा असर नहीं दिखाते हैं और hairfall कम नहीं होता है। तो आपको यहाँ coconut oil जो होता है फ्रेंड्स, ये हमारे स्कैल्प में नमी लाता है, बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, hairregrow करता है, hair ग्रोथ होती है और hair बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं, बाल बहुत ही लंबे होते हैं इस ऑयल से। तो आपको ना इसमें कैस्टर ऑयल की दो से चार लगभग बूंद इसमें आपको ऐड कर देना है फ्रेंड। इसके बाद ना आपको फिर इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स करना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो फ्रेंड्स आपको ना कैस्टर ऑयल के बारे में मैं थोड़ा बताती हूँ कि ये हमारे बालों के लिए कितना स्ट्रॉन्ग होता है। ये हमारे बालों को जड़ों से मजबूत करता है। बाल इससे लंबे, काले, घने, मोटे होते हैं। सफ़ेद बालों की समस्या खत्म हो जाती है। दो मुँहे बाल हमेशा के लिए ख़त्म हो जाते हैं। hairfall हमेशा के लिए कंट्रोल होता है इससे, और बालों को जड़ से तो मजबूत करता ही है, साथ ही साथ हमारे स्कैल्प में hair को रिग्रो करता है, स्कैल्प की गंदगी को बाहर निकालता है। तो फ्रेंड्स आपको ना इसमें एक ग्रीन विटामिन ई का कैप्सूल ऐड करना है। आपको ना ग्रीन विटामिन ई का ही कैप्सूल लेना है। ग्रीन विटामिन ई का कैप्सूल ना फ्रेंड्स हमारे बालों को hairfall यानी कि कम करता है और hair को रिग्रो करता है, और इससे ना बाल मोटे, लंबे, घने होते हैं और बालों में साइन यानी कि साइन बना रहता है, सिल्की हो जाते हैं और बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। इससे स्कैल्प में इन्फेक्शन भी विटामिन ई के कैप्सूल से ख़त्म हो जाता है। अगर आप इसका रेगुलरली यूज़ कर रहे हैं तो आपके बालों की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होगी कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। इससे आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताती हूँ कि आपको इसका यूज़ किस तरीके से करना है। इसका यूज़ आपको यानी कि आपको अपने hair को वॉश करने से पहले अच्छे से स्कैल्प में लगाना है, हल्के हाथ से मसाज करना है, ओवरनाइट के लिए लगे रहने देना है और फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में अपने hair को शैम्पू से वॉश कर लेना है फ्रेंड्स। इससे आपके बाल काफ़ी लंबे, घने, मोटे हो जाएंगे, hairfallcontrol होगा, hairregrow करेंगे।